नमस्कार, आप देख रहे हैं स्वराज मीडिया और मैं हूं आपके साथ Prerna नागवंशी। Delhi में शराब के शौकीनों के लिए एक बहुत ही बुरी खबर सामने आ रही है। एक अक्टूबर से लेकर 16 नवंबर तक होगी शराब की किल्लत। 477 शराब की दुकानों में अब नहीं बिक सकेंगी शराब। शराब और बियर की कमी ना हो सके इसके लिए एक्साइज विभाग ने मौजूदा सभी कंपनी के डिस्ट्रीब्यूटरों से बियर और शराब का ब्यौरा मांगा है। दरअसल बात यह है कि नई आबकारी नीतियों को लागू करने में हो रही देरी के कारण 1 अक्टूबर से लेकर 16 नवंबर तक 477 शराब की दुकानों में शराब नहीं बिक पाएंगी। इसी कारण शराब की कालाबाजारी होने की आशंकाएं भी जताई जा रही हैं। इसी के कारण शराब माफिया शराब की जमाखोरी करने में जुटे हुए हैं ताकि इस किल्लत का फायदा उठाकर वह मोटी कमाई कर सके। आपको बता दें कि शराब की किल्लत को रोकने के लिए सरकार एक बैकअप प्लान कर रही है। Delhi में 1 अक्टूबर से 16 नवंबर तक केवल 372 दुकानों में ही शराब बेचने की अनुमति दी जाएगी। Delhi में अब आठ सौ उनचास नई शराब की दुकानें 17 नवंबर से शुरू हो जाएंगी। ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि Delhi में 260 शराब की प्राइवेट दुकानें बंद हो जाएंगी। सरकार तो अपना बैकअप प्लान तैयार करने में लगी हुई है, मगर आपका क्या प्लान है ये हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हमारी खबर आपको कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं ताकि हमारी शॉर्ट न्यूज आपके पास पहुंचती रहे।